नमस्कार, मैं हूं अंशिता। क्या मध्यप्रदेश में बीजेपी की जमानत भी नहीं बच पा रही है? क्या डबल इंजन की सरकार में इतना काम भी नहीं हुआ है कि विधायक उसे दिखाकर जनता के बीच जाकर वोट मांग सकें? क्या राज्य में भ्रष्टाचार का मुद्दा इतना बड़ा हो गया है कि स्थानीय विधायकों के साथ दूसरे राज्यों के विधायक को भी काम पर लगा दिया गया है? अगर ऐसा नहीं है तो बीजेपी वाले इतना परेशान क्यों हैं? डबल इंजन की सरकार में एक सीट पर डबल विधायक क्यों लगाए जा रहे हैं? क्या मोदी का जादू काम नहीं कर रहा है? उनके चेहरे पर वोट मिलना मुश्किल हो रहा है, इसलिए दो दो विधायकों की जरूरत पड़ रही है। यही नहीं, कुछ जानकार इसे बीजेपी की बौखलाहट भी बता रहे हैं। उनका कहना है कि अपनी हार को देखकर बीजेपी को कुछ समझ धमझ नहीं आ रहा है। तो चलिए विस्तार से समझते हैं कि मध्यप्रदेश में अपनी खिसकती सियासी जमीन को बचाने के लिए बीजेपी क्या रणनीति बना रही है। अब इसे ऐसे समझिए कि पहले तो आनन फानन में 17 अगस्त को बीजेपी ने उनतालीस सीटों पर उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी। बीजेपी का ये ऐलान सभी के लिए चौंकाने वाला था, लेकिन अब उससे भी ज्यादा हैरान करने वाली बात यह है कि बीजेपी ने चार राज्यों से 230 विधायकों को बुलाया है। यहां गौर कीजिए, राज्य में सीटें भी 230 ही हैं। अब इन 230 विधायकों को ट्रेनिंग दी जाएगी, जो सभी सीटों पर सर्वे करेंगे। विधायकों को बाकायदा क्लास दी जा रही है कि लोगों से जाकर मिलो, उनके मुद्दे सुनो, उनके साथ संपर्क स्थापित करो। यानी कि साढ़े तीन साल में विधायकों ने काम नहीं किया, तो अब आखिरी समय में बीजेपी ने उसकी भरपाई करने के लिए एक साथ दो दो विधायक लगा दिए हैं। बीजेपी की तैयारी तो क्लास के उस बच्चे की तरह लग रही है जिसने साल भर तो कुछ नहीं पढ़ा, अब जब पेपर आने वाले हैं तो बच्चा आखिरी समय में सारा सिलेबस रटना चाहता है। ये तो सभी जानते हैं कि ये कितना मुश्किल भी होता है। खैर आगे बढ़ते हैं तो ये सभी 230 विधानसभा सीटों पर 20 से 27 अगस्त तक रहकर पार्टी की चुनावी हालातों का जायजा लेंगे और आलाकमान को 7 दिन बाद ये विधायक अपनी रिपोर्ट सौंप देंगे। पार्टी की कोर रणनीति टीम ने उन सीटों के लिए उम्मीदवारों की घोषणा करने का फैसला किया जहां पार्टी ने लंबे समय से जीत हासिल नहीं की है या कांग्रेस के साथ करीबी लड़ाई में रही। बीजेपी ने सीटों को चार श्रेणियों यानी कि ए, बी, सी और डी में बांटा है। अब इन श्रेणियों की कैटेगरी की बात की जाए तो ए श्रेणी की सीटों को सुरक्षित माना जाता है, जबकि बी में ऐसी सीटें हैं जहां बीजेपी एक बार हारी थी। श्रेणी सी में ऐसी सीटें हैं जहां पार्टी के उम्मीदवार दो बार से ज्यादा हार गए हैं, जबकि डी में वो सीटें शामिल हैं जो कभी नहीं या शायद कभी जीती हों। अब गौर करने वाली बात यह है कि जिन सीटों पर उम्मीदवार घोषित किए गए उनमें ज्यादातर सी और डी श्रेणियों की सीटों वाले हैं।
जहां से या तो प्रत्याशी दो बार से ज्यादा हारा है या फिर कभी जीता ही नहीं है। मध्य प्रदेश में घोषित कई सीटें ग्वालियर चंबल क्षेत्र की हैं, जहां बीजेपी को लगता है कि वो कमजोर स्थिति में है। आपको याद भी होगा 2022 में ग्वालियर शहर में ही सत्तावन साल बाद नगर निगम के चुनाव में भाजपा के गढ़ में कांग्रेस ने जीत हासिल कर नया इतिहास लिख दिया था, जबकि ज्योतिरादित्य सिंधिया बीजेपी में आ चुके हैं। वहीं 2018 में 34 में से 26 सीटें कांग्रेस की झोली में ही गई थी। यही नहीं, मध्य प्रदेश में बीजेपी की हालत कितनी खराब है इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि चुनाव की कमान पूरी तरह से केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने अपने हाथों में ले रखी है। इसलिए एक महीने में अमित शाह का ये दूसरा दौरा होने वाला है। 20 अगस्त को शाह मध्य प्रदेश सरकार का रिपोर्ट कार्ड जारी करेंगे। अब दावा किया जा रहा है कि ग्वालियर में महापौर के चुनाव में झटका लगने के बाद बीजेपी कोई जोखिम नहीं उठाना चाहती। यही नहीं, कांग्रेस पर परिवारवाद का आरोप लगाने वाली बीजेपी की अपनी सूची में परिवारवाद और सियासी रसूख की भी झलक देखने को मिल रही है। अब बीजेपी जितना फूंक फूंक कर कदम रख रही है, उतना उसके लिए दिक्कतें भी बढ़ती जा रही हैं, क्योंकि पहली सूची आते ही बीजेपी में बगावत के सुर तेज होने लगे हैं और भगदड़ भी मच गई है। 18 अगस्त को समंदर पटेल ने सैकड़ों कार्यकर्ताओं के साथ कांग्रेस में घर वापसी कर ली। वहीं अब गुना जिले में चाचौड़ा सीट की पूर्व विधायक ममता मीना के पुत्र आकाश मीना उर्फ लालू ने बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। उसने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट किया है कि अगर ममता जी को टिकट नहीं मिला तो चाचौड़ा में बीजेपी नहीं आएगी, मतलब उसे हम जीतने ही नहीं देंगे। वहीं बता दें कि बीजेपी ने यहां से प्रियंका मीणा को टिकट दे दिया। इसके बाद से ये बगावती सुर तेज हो गए हैं। अब बीजेपी तो अपनी हार को जीत में बदलने के लिए दूसरे राज्यों के एमएलए को भी काम पर लगा रही है, यानी उन विधायकों को अपने राज्य पर फोकस करना चाहिए, लेकिन पार्टी उन्हें जनता के सेवक के तौर पर काम करने नहीं दे रही है, बल्कि अपने फायदे के लिए इस्तेमाल कर रही है। लेकिन इससे भी उसका काम बनता नहीं दिख रहा है, क्योंकि स्थानीय एमएलए ही भाजपा को हराने पर आमदा हो गए हैं। इसलिए बीजेपी वाले डरे हुए हैं और एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं कि कैसे भी कोई खेल और कोई पैतरा तो काम कर जाए। यही वजह है कि बीजेपी ने 230 सीटों वाले राज्य में अपनी पूरी फौज उतार दी है। इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।